हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Attendance System का सिस्टम दिखाने वाला हूँ कि आप कैसे अटेंडेंस कंपनी में मार्क कर सकते हैं। तो अभी तक क्या होता था सर, हम गूगल फॉर्म से इन और आउट की एंट्री करते थे। जैसे मान लीजिए जो भी मेरा एडमिन का स्टाफ है वो जब भी कंपनी में एंट्री कर रहा है या जब भी वो एग्जिट कर रहा है तो वो नॉर्मली गूगल फॉर्म फिल करते थे। गूगल फॉर्म में क्या होता है कि जब भी हम कोई एंट्री करते हैं वो एक के नीचे एक एंट्री आती है, तो फिर रिपोर्ट्स बनाने में बड़ी प्रॉब्लम होती है कि इन कितने बजे किया है या आउट कितने बजे किया है। सेकेंडली, हो सकता है मैं तीन बार इन की एंट्री कर दूँ, आउट की एंट्री ही ना करूँ, या मैं आउट की एंट्री दो बार कर दूँ, मैं फिर अगली एंट्री इन की ना करूँ, तो वो सारे बॉक्स उसमें रहते थे। वो गूगल फॉर्म की कुछ लिमिटेशंस थी जो कि टेक केयर नहीं करी जा सकती। तो अभी जो मैं आपको सिस्टम दिखा रहा हूँ ये प्रॉपरली हमारा वेब फॉर्म पे बना हुआ है। आइए एक बार देखते हैं कैसे वर्क करेगा। तो हमने पहले यहाँ पे अपनी कंपनी के डूअर्स के नेम डाल दिए। तो जो भी हमारे डूअर्स के नेम है वो हमने यहाँ पे डाल दिए। जैसे अंकुर, सन्नी, अनामिका, मैंने तीन नाम लिखा है यहाँ पे। अभी हमने उन तीनों का पासवर्ड डाल दिया, उन तीनों का मोबाइल नंबर डाल दिया। अभी आप यहाँ पे देख रहे हैं मैंने मैनेजर नेम भी डाला हुआ है। तो सपोज करिए इन तीनों के जो मैनेजर हैं जो इनकी लीव्स को चेक करते हैं, अप्रूव करते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं, वो हमने यहाँ पे अनामिका मैम का नाम डाल दिया। अब हमने इसमें तीन टैब बनाए हैं टोटल, एक अटेंडेंस मार्क करने का, एक अटेंडेंस व्यू करने का और एक अटेंडेंस जो मार्क हो चुकी है उसको चेंज करने के लिए। तो चेंज करने का एक्सेस मैंने सिर्फ अनामिका को दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अनामिका के आगे मैंने टिक किया हुआ है। तो जब अनामिका लॉगिन करेगी तो अटेंडेंस वाला दिखेगा, उसके अलावा अंकुर और सन्नी लॉगिन करेंगे तो अटेंडेंस वाला पेज नहीं दिखेगा। रिस्पॉन्सेज हमारे यहाँ पे आके सेव होंगे। तो एक बार देखते हैं कैसे वर्क करेगा। तो मैं अभी अंकुर से लॉगिन करता हूँ वन टू थ्री से। मैंने वन टू थ्री से लॉगिन किया तो यहाँ पे मुझे मार्क अटेंडेंस और व्यू अटेंडेंस दिख रहा है। ये कम्प्लीटली मोबाइल व्यू पे भी चलेगी। आप अगर मोबाइल पे देखेंगे तो आपको वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो मोबाइल वर्जन पे बना हुआ है, आप अपने फ़ोन से बहुत ईजी तरीके से इसको फिल कर सकते हैं। तो सपोज़ करिए अभी मैं मार्क अटेंडेंस पे जाता हूँ तो आज की डेट आ गई और टाइम आ गया और मेरी लोकेशन आ गई। यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पे फाइल अपलोड करनी है। लोकेशन लोकेशन सर यहाँ पे आती है 99% ठीक आती है। कई बार लोकेशन हमारी गलत भी हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन आप कहाँ बैठे हैं। पाँच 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 किलोमीटर का भी ऊपर नीचे इसमें आराम से हो जाता है। अब इसमें फ़ाइल जो अपलोड करनी है, इसमें फ़ाइल जो आप अपलोड करवा रहे हैं वो आप जैसे पिक अपलोड करवा सकते हैं कि जो भी डूअर है वो अपनी फ़ोटो खींच के इसमें अपलोड करे कि वो ऑफिस पहुंच चुका है। तो जैसे हमने यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक किया, मैं कोई भी एक डॉक्यूमेंट अपलोड कर देता हूँ इसमें। सपोज करिए मैंने पिक्चर अपलोड कर दी और मैंने इसे सबमिट कर दिया। जैसे ही मैं इसे सबमिट करूँगा मेरे यहाँ रिस्पॉन्स में आप देख रहे हैं मेरी एंट्री आ गई, तो यहाँ पे आ गया कितने बजे मैंने इन किया था, मेरी फाइल आ गई और मेरी यहाँ पे जियो लोकेशन आ गई। सिमिलरली मैं दोबारा मार्क अटेंडेंस पे गया तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मुझे ऑटोमेटिकली यहाँ पे एग्जिट एंट्री के लिए दिखा रहा है। ये क्यों दिखा रहा है? क्योंकि मैं ऑलरेडी इन एंट्री कर चुका हूँ, तो अब मैं दोबारा इन एंट्री कर ही नहीं सकता, मुझे एग्जिट एंट्री ही करनी पड़ेगी। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिशियल पार्ट है कि जो हमें गूगल फॉर्म से जब हम अटेंडेंस लेते हैं जो मिक्स हो जाता है वो इसमें हमारा ऑटोमेटिकली टेक केयर हो जाता है। अगेन मैं यहाँ पे फाइल अपलोड करूँगा जब मैं ऑफिस से निकल रहा हूँ, और मैंने सबमिट करा। अब बेस्ट पार्ट, इसका सेकंड बेस्ट पार्ट क्या है कि अब जो इसका डेटा आएगा वो ऑटोमेटिकली इसके आगे आके सेव हुआ है, रेदर देन कि वो इसके नीचे आके सेव हुआ है। तो अब कोई भी रिपोर्ट आपको कुछ भी इसके अंदर बनाना है तो बहुत ईजी तरीके से हम इसमें बना सकते हैं। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे डेटा मेरा इसके आगे आके सेव हो गया। सिमिलरली डेली बेसिस पे जैसे जैसे मैं इसको फिल करता जाऊंगा मेरा डेटा नीचे नीचे उसी तरीके से यहाँ पे ऐड ऑन होता रहेगा। अब मैं यहाँ पे इसको लॉग आउट करता हूँ। सपोज अब मैं व्यू अटेंडेंस पे जाता हूँ। अब मैं देखना चाहता हूँ कि जो मैंने अटेंडेंस मार्क करी है पिछले एक महीने में वो कितने बजे मैं आया था, कितने बजे मैं गया था। तो मैं 24 तारीख से सपोज करिए मैंने यहाँ पे 25 तारीख का फिल्टर लगाया और अब मुझे 24 से 25 की मेरी एंट्री दिखा देगा। अब क्योंकि मैंने अभी तक सिर्फ एक ही एंट्री डाली हुई है 24 से 25 के बीच में, तो ये मुझे बता रहा है इन टाइम मेरा क्या था, आउट टाइम मेरा क्या था, वॉकिंग आवर मेरे कितने आ गए। अब यहाँ पे वन मिनट सेवनटीन सेकेंड दिखा रहा है। क्यों दिखा रहा है? क्योंकि जो मेरा ये गैप है वो वन मिनट सेवनटीन सेकेंड का है। सिमिलरली मैंने यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे एट आवर्स ऑफिस के टाइमिंग डाले हुए हैं, तो आपको ये दिख रहा होगा ये रेड में आ रहा है। अब ऐसे ही अगर सपोज करिए मैं कोई एक डमी एंट्री डाल के देखता हूँ, जैसे सपोज करिए मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फोर की डेट डाली और मैंने यहाँ पे डाला मॉर्निंग टेन, मैंने इन किया था, और अभी हम यहाँ पे ट्वेंटी फोर की एंट्री डाल देते हैं और ये हम डाल देते हैं नाइनटीन ही। अब एक बार देखते हैं इसमें कैसे दिखेगा ये। व्यू अटेंडेंस पे गया, मैंने यहाँ पे ट्वेंटी फोर लिखा और मैं ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव की अपनी अटेंडेंस चेक करना चाहता हूँ। बेसिकली मैं जैसे यहाँ पे डालूंगा तो यहाँ पे मेरी अटेंडेंस आ गई। तो आप देख रहे हैं अब ये ग्रीन कलर में दिख रहा है। क्यों ग्रीन में दिख रहा है? क्योंकि जो वर्किंग आवर्स हैं और जो मैंने अपनी कंपनी के वर्किंग आवर्स यहाँ पे डिफाइन किए हुए हैं उससे ज़्यादा है, तो वो मुझे ग्रीन कलर में दिखा रहा है। ऊपर मुझे ये दिखा रहा है कि टोटल मेरे वर्किंग आवर्स कितने हो गए, टोटल वर्किंग आवर्स कितने हो गए और मेरी एवरेज कितनी आ गई। जैसे दो दिन के मेरे टोटल वर्किंग आवर्स नाइन आवर्स हुए तो एवरेज मेरी फोर पॉइंट फाइव की आ रही है। तो इस तरीके से वो चेक कर सकते हैं कि बेसिकली जो भी उन्होंने अटेंडेंस मार्क करी है पिछले महीने, अगर वो देखना चाहे कि उन्होंने क्या कब कितने बजे अटेंडेंस मार्क करी थी, तो वो यहाँ पे ईजी तरीके से वो अपना व्यू कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे लिंक भी लगा हुआ है, जो इमेज उन्होंने अपलोड करी थी वो इस पर क्लिक करके अपनी वो इमेज भी देख सकते हैं। अब हम लॉगिन करते हैं चेकर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सपोज करिए कोई एंट्री गलत डल गई, या मान लीजिए मैंने आज कंपनी से आउट कर दिया और मैं एंट्री डालना भूल गया, तो मैं इनकी ही एंट्री डाल सकता हूँ अगले दिन। तो अब उस आउट की एंट्री पे जो मेरे मैनेजर हैं वो कैसे वर्क कर सकते हैं, एक बार वो देखते हैं। तो एक बार हम सिस्टम को लॉग आउट करते हैं और लॉग इन करते हैं अनामिका के नाम से 567। मैं अब यहाँ पे पासवर्ड डाल रहा हूँ 567। देखिए यहाँ पे चेंज अटेंडेंस का मुझे एक बटन एडिशनल दिख रहा है, जो कि मुझे जब मैंने अंकुर का लॉगिन किया था तो मुझे नहीं दिख रहा था। अब मैं चेंज अटेंडेंस में जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख रहे हैं मुझे पर्सन का नाम चूज़ करने के ऑप्शन दे रहा है। सपोज करिए मैं अंकुर का नाम, अंकुर की अटेंडेंस चेंज करना चाहता हूँ। कब की चेंज करना चाहता हूँ? 24 तारीख की चेंज करना चाहता हूँ। जैसे मैं 24 की डालता हूँ तो वो कितने बजे इन हुआ था, कितने बजे आउट हुआ था, वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया। अब सपोज करिए मैं उसकी इन की एंट्री चेंज करना चाहता हूँ तो मैंने यहाँ बटन पे क्लिक किया तो ये एडिटेबल हो गया। मैंने यहाँ पे 31 कर दिया कि वो 10 बजे नहीं आए थे, 10:30 बजे आए थे, और मैंने इसमें रिमार्क्स में डाल दिया और मैंने इसे सबमिट कर दिया। जैसे ही मैं इसको सबमिट करता हूँ, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे पहले जो टाइम था वो दस बज के एक मिनट का था, अब यहाँ पे 10:31 का हो गया। और रिमार्क्स में मेरा रीज़न आ गया ही वॉज लेट, जो मैंने वहाँ पे रिमार्क्स डाला था वो मेरे को यहाँ पे शो कर रहा है कि बेसिकली जो वो लेट थे उसके पीछे जो मैंने डेट चेंज करी उसके पीछे क्या रीज़न था। प्लस ऑटोमेटिकली व्हाट्सएप मैसेज भी आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सएप मैसेज आ गया है, dear Ankur your attendance for date, जो भी, जिस भी डेट की हमने चेंज करी है, इन एंट्री चेंज करी है हमने 24 की, जो हमने टाइम दस बज के एक मिनट से चेंज करके दस मिनट, दस बज के थर्टी वन मिनट किया था, तो वो भी मुझे यहाँ पे ईजी तरीके से शो हो रहा है। तो मैं मतलब जिसकी भी आप अटेंडेंस चेंज करेंगे उनके पास भी व्हाट्सएप चला जाएगा कि आपकी अटेंडेंस मार्क हो गई है, चेंज कर दी गई है। इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा। Thank you.